Hello my dear friend, myself Umesh Yadav, welcome to banking career. My dear friend, I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अपने एग्जाम के लिए अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे होंगे। दोस्तों, इस video में स्टार्ट करेंगे master in banking awareness का जो टॉपिक है उसको स्टार्ट कर रहे हैं। इसमें आज देखेंगे top 10 banking abbreviation, जो टॉप 10 जो बैंकिंग का जो संक्षिप्त रूप है उसको देखेंगे। दोस्तों देखो, आपका जो बैंकिंग का जो एग्ज़ाम होता है उसमें जो आपका current affair and banking awareness का जो सेक्शन होता है वहाँ से आपका बैंकिंग में 10 से 12 क्वेश्चन पूछा जाता है। उसमें जो स्टैटिक और करंट बैंकिंग का भी न्यूज होता है और उसमें से जो आपका एब्रिविएशन जो होता है उसमें 3 टू 4 मार्क्स का क्वेश्चन पूछता है। स्पेशली SBI clerk की बात करें और rbi assistant की बात करें, यानी जो क्लर्क लेवल का जो एग्ज़ाम होता है उसमें 3 टू 4 एब्रिविएशन रहता ही है। और आप पीओ के एग्ज़ाम दे रहे हो उसमें भी आपको देखने को मिलता है। जो आपके एग्ज़ाम में जिस एब्रिविएशन जो हमेशा आता है और जो आने की जिसकी पॉसिबिलिटी है उसको हम इस video में डिस्कस करेंगे। टॉप 10 जो है उसको डिस्कस करेंगे। काफ़ी आपको इस सीरीज से जो banking master, banking in master जो सीरीज हमने चलाया है उसमें आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा। इस पूरे सीरीज को आप देखिएगा, आपका आराम से 10-12 नंबर इस सीरीज से आपको आ जाएगा। तो कंटिन्यूअस इस सीरीज को देखिएगा, मैं आने वाले टाइम में इस सीरीज को कंटिन्यू करूँगा। ओके दोस्तों, देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। इसमें फर्स्ट जो है अभी अभी रिसेंट में आरबीआई ने इसको लॉन्च किया है, PIDF। देखो दोस्तों, एब्रिविएशन याद करने का सबसे बेस्ट ट्रिक है जो संक्षिप्त रूप है उसको याद कर लो। तो यहाँ पर PIDF का फुल फॉर्म आपको याद नहीं करना है, सिर्फ आपको क्या करना है, PIDF आपको याद कर लेना है। PIDF अपने मन में याद कर लो और उसके बाद उसको पढ़ो payment infrastructure development fund. PIDF, P से क्या होगा पेमेंट, आई से इंफ्रास्ट्रक्चर, डी से डेवलपमेंट और ए से फंड। तो ऐसे आपको याद रखना है payment infrastructure development fund. Second जो है FBA, financial benchmark administrator. Financial benchmark administrator आपको याद रखना है FBA। देखो दोस्तों, आप क्या करो, आप एक नोटबुक बना लो और इस जो मैं आपको ये सीरीज जो करा रहा हूँ उसको आप लिखते चले जाओ, आपको आपके एग्जाम में आप बहुत अच्छे स्कोर करोगे। तीसरा देखते हैं दोस्तों NEFT, आप सबको पता है national electronic fund transfer. NEFT को क्या बोलते हैं, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में हमेशा आता है और आने वाले टाइम में भी आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आएगा। दूसरा देखते हैं दोस्तों NDTL। NDTL का फुल फॉर्म क्या होता है, net demand time liabilities. Net demand time liabilities. तो आपको याद रखना है NDTL का, NDTL का क्या होगा, net demand time liability. Next है दोस्तों NBFC, आप सबको पता है non banking finance companies. Non banking finance companies NBFC आप सबको पता है। आने वाले टाइम में इस पर भी डिटेल video बनेगा, what is NBFC, इसका फंक्शन क्या है, इसको आगे हम डिस्कस करेंगे आने वाले सीरीज में। नेक्स्ट है दोस्तों NACH, ये आपके एग्जाम में काफ़ी पूछता है, national automated clearing house.
National automated clearing house, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद ही कर लो। नेक्स्ट है दोस्तों मुद्रा, ये भी आपके एग्जाम में काफ़ी पूछता है। इसमें पूछ देगा कि मुद्रा में एम क्या है, आपका आर क्या है, डी क्या है, ऐसे क्वेश्चन पूछता है। मुद्रा का क्या होता है दोस्तों, micro unit development and refinance agency, micro unit development and refinance agency. Mudra का आपको याद रखना है। एम से क्या होगा माइक्रो, यू से क्या होगा यूनिट, और डी से क्या होगा डेवलपमेंट, और आर से क्या होगा रीफाइनेंस, ए से एजेंसी, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है दोस्तों M S F marginal standing facility, M S F marginal standing facility. तो दोस्तों ये आपको नोटबुक में याद लिख लेना है और इसको आपको बार बार पढ़ना है, ये चीज़ें आपको याद हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों देखते हैं M I C R magnetic ink character recognition, magnetic ink character recognition, तो आपको ये भी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है दोस्तों ten number M C L R marginal cost of lending rate, marginal cost of lending rate. तो दोस्तों ये आपके टेन टॉप जो टेन है एब्रिविएशन है, आने वाले टाइम में इस सीरीज को मैं कंटिन्यू करूंगा। जितना बैंकिंग का जो पार्ट है आपको सभी मैं कवर करने वाला हूं इस सीरीज़ में, और आपको काफ़ी हेल्प होगा। जितना सारा सीरीज़ में अपलोड करूंगा उसको आप देखना, इसकी एक नोटबुक बनाना, आपको प्रॉपर एक नोट तैयार हो जाएगा। और आने वाले टाइम में बैंकिंग में पीओ और क्लर्क के एग्जाम में या इंश्योरेंस के एग्जाम में बहुत आप अच्छा स्कोर कर लोगे दोस्तों। दोस्तों और डिटेल में करंट अफेयर पढ़ना चाहते हैं तो आप जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Affairs Cloud का मैंने लिंक दिया हूँ, वहाँ से आप जा करके परचेज कर लीजिए और आप हंड्रेड परसेंट अपने एग्जाम में स्कोर करेंगे। वहाँ से आपको काफ़ी अच्छा मटेरियल मिलता है, आप सबको पता है Affairs Cloud one of the best sources है। तो वहाँ से पढ़िए मन लगा करके और अच्छे से स्टडी कीजिए, आने वाले टाइम में एग्जाम में आपको सक्सेस जरूर मिलेगा। ओके दोस्तों, thank you so much, God bless you.